Hello everyone, welcome to my YouTube channel. In this video we do worksheet number 3 of chapter number 4, Ratio, Proportion and Unitary Method of class 6th. तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये worksheet-3 है हमारी। मैं बुक में से एक बार आपको दिखा देती हूँ। ये worksheet-3 है, ये हमारी DAV की बुक है, ठीक है, हमारी सिक्स क्लास की बुक है। इसमें हमारी थर्ड वर्कशीट है, इसमें हमारे टोटल हैं 8 क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करेंगे। ये हमारा क्या है, Unitary method के हमारे क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ, ये यही जो यहाँ पर कराया गया है, ये जो डेफिनेशन यहाँ पर बुक में दी गई है, मैं वही सब कुछ आपको यहाँ पर भी करवाऊंगी। <clears throat> तो यहाँ है हमारे पास सब, मैंने वहीं से ही राइट किया है, ये सेम एज it is है। चाहे अगर आप चाहें तो यहाँ से राइट कर लें, आप चाहें तो अपनी बुक में से राइट कर लें, सेम है वो। तो यहाँ पर हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Unitary method. मैं बता देती हूँ आपको होता क्या है, ठीक है। The method of first finding, the method of first finding the value of one article unit by division and then finding the value of more articles units by multiplication is called unitary method. देखिए यहाँ सबसे पहले क्या है, the method of first finding. सबसे पहले हमें क्या करना है, the value of one article means इसका क्या हुआ कि हमें ज़्यादा आर्टिकल्स की वैल्यू दी हुई होगी। जैसे यहाँ पर देखें क्या दिया हुआ है, 15 ज्योमेट्री बॉक्सेस कॉस्ट रुपी 450। मीन्स हमें बताया गया है कि जो 15 ज्योमेट्री बॉक्स है हमारे वो कितने रुपए के आएंगे, 450 रुपीज़ के आएंगे, ठीक है। तब पहले तो हमें क्या है, 15 ज्योमेट्री बॉक्सेस का दिया हुआ है ना, लेकिन जो Unitary method है हमारा वो ये कहता है कि पहले, पहले आप, आपको ज़्यादा चीज़ें दी गई होंगी। जैसे 15 ज्योमेट्री बॉक्सेस आपको दिए गए हैं वो 450 रुपीज़ के हैं, ठीक है। आप क्या करोगे, पहले तो आप यहाँ से निकालोगे कि वन ज्योमेट्री बॉक्स कितने का होगा। We find the cost of one geometry box by dividing 450 by 15। सबसे पहले हम एक का निकालेंगे, ठीक है। एक का आप यहाँ से बताएं, 15 ज्योमेट्री बॉक्स तो 450 रुपीज़ के आए हैं, तो एक ज्योमेट्री बॉक्स 450 का आएगा, इससे कम का आएगा। कम हमें पता है ज़्यादा चीज़ें ज़्यादा रुपीज़ की आएंगी, एक चीज़ कम की आएगी, तो कम के लिए हमेशा क्या करना पड़ता है, डिवाइड। तो ये जो 450 हैं उनको हम 15 ज्योमेट्री बॉक्स से डिवाइड कर देंगे तो वो हमारा कि-, कितने का आ जाएगा, एक ज्योमेट्री बॉक्स का आ जाएगा रुपी 30। हमें पता चल गया एक ज्योमेट्री बॉक्स 30 रुपीज़ का है। We now find the cost of 4 geometry boxes. अब एक तो आया है 30 रुपीज़ का, तो हमें फाइंड करना है कि 4 कितने के आएंगे, ठीक है। तो ए, हाँ, सोच के देखें, सीधी सी बात है, एक 30 का आता है तो 4 ज्योमेट्री बॉक्स ज़्यादा के आएंगे, और ज़्यादा के लिए क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई, मीन्स 30 मल्टीप्लाई 4। ये तो मैंने आपको यहाँ से इसमें से बताया, मैं आपको क्वेश्चंस कराती हूँ, वहाँ से आपको ज़्यादा क्लियर होगा, ठीक है। तो हम हमारा क्वेश्चन नंबर 1 स्टार्ट करते हैं।
क्वेश्चन नंबर वन है, Sahil buys eight books for rupee seventy two, what is the cost of forty five books. यहाँ देखिए क्या कह रहा है, साहिल बाइज एट बुक्स की साहिल ने एट बुक्स परचेज की हैं, कितने रुपीज़ में, सेवेंटी टू रुपीज़ में, ठीक है। What is the cost of forty eight books, कि अगर वो फोर्टी एट बुक्स परचेज करेगा तो उसे कितनी मीन्स उसकी कॉस्ट आएगी। अब जब भी ऐसे क्वेश्चन करने हो, देखो मैं आपको बताती हूँ, एट बुक्स मैं यहाँ ऐसे लिख देती हूँ एट, ठीक है। आप इसमें से जहाँ जहाँ न्यूमेरिकल वैल्यू दी हुई है, ये मैं सिर्फ अभी प्रैक्टिस के लिए बता रही हूँ, अगर आपके पास पेंसिल है तो आप पेंसिल का यूज़ कर लेना, पेपर में चाहें तो पेपर में भी यूज़ कर सकते हैं। साहिल बाइज एट बुक्स, ठीक है, आप इसको ऐसे कर लें, ठीक है, मीन्स ताकि आपको इजी पड़े आपको क्वेश्चन। फोर रुपी सेवेंटी टू, आप इसको एनसर्कल कर लो, ठीक है। What is the cost of forty five books, ठीक है। अब यहाँ से जो मेन मेन चीज़ें थी मैंने उनको ले लिया है कि एट बुक्स हैं वो सेवेंटी टू रुपीज़ की हैं, तो फोर्टी फाइव बुक्स हमें बताना है कि कितनी आएंगी, ठीक है। अब आप सबसे पहले यहाँ देखिए दो बार कौन सी चीज़ दी गई है, बुक्स बुक्स, ठीक है। यहाँ देखो eight books forty five books. Main सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि जब हम अपनी यहाँ पर स्टेटमेंट लिखेंगे क्वेश्चन करते हुए तो हमें पहले इक्वल से लेफ्ट में क्या चीज़ रखनी है। यहाँ है एट बुक्स और यहाँ है फोर्टी फाइव बुक्स। आपको ये देखना है कि दो बार कौन सी चीज़ आई है। रुपीज़ सिर्फ एक बार आए हैं लेकिन बुक्स बुक्स दो बार आई हैं, मीन्स आपको लिखना पड़ेगा एट बुक्स, या फिर आप ऐसे लिख लो cost of eight books is equal to, अब एट बुक्स कितने की आई हैं, रुपी सेवेंटी टू, ठीक है। मैं अभी आपको क्या इंपॉर्टेंट चीज़ बताई थी कि यहाँ पर आप जब स्टेटमेंट लिखोगे तो इक्वल का सिंबल आएगा। यहाँ पर ये जो एट बुक्स हैं और सेवेंटी टू, एक चीज़ लेफ्ट में रखी जाती है और एक चीज़ राइट में रखी जाती है, ठीक है। आप अपनी पूरी स्टेटमेंट में वो ऐसे जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है उन पर ऐसे पेंसिल से सर्कल लगा लें। एट बुक्स फोर्टी फाइव बुक्स, तो लेफ्ट में आपको जो दो बार दिया गया वो आएंगे, मीन्स बुक्स को लेफ्ट में रखेंगे। Eight books for rupee seventy two, means cost of eight books कितनी आई है, सेवेंटी टू रुपीज़। अब हम निकालेंगे कॉस्ट ऑफ वन बुक, ठीक है, कॉस्ट ऑफ वन बुक। अब आप सोच के बताएं, एट बुक्स तो ज़्यादा की आई हैं और वन बुक कितने की आएगी, कम की आएगी, ठीक है। तो हम उसके लिए क्या करेंगे, सेवेंटी टू इस एट से हम उसको क्या कर देंगे, डिवाइड। ये Unitary method है, मीन्स पहले वन का आपको निकालना पड़ता है इसमें, ठीक है। हमेशा इस क्वेश्चन में पहले डिवाइड होगा, यहाँ ये जो दूसरी लाइन आएगी इसमें डिवाइड होगा और जो तीसरी लाइन आएगी उसमें मल्टीप्लाई। तो आप इनको डिवाइड करके देखें, क्या एट की टेबल में सेवेंटी टू आता है, eight ones are eight, eight nines are seventy two, ठीक है। तो eight ones are eight, eight nines are seventy two.
ठीक है, तो हमें पता चल गया कि एक वो कितने रुपए की आई है, नाइन रुपये की। ठीक है, तो कॉस्ट ऑफ हमें निकालना है फोर्टी फाइव बुक्स। ठीक है, cost of forty five books हम फाइंड करेंगे तो वो कितने की आएगी। अब एक बुक तो आई है नाइन रुपीज़ की। ठीक है, आप दुकान पे गए, आपने एक बुक ली है, वो आपको कितने रुपए की मिली है, नाइन रुपीज़ की। अब आप बताओ, अगर आप मान लीजिए कि आप आप तो गए एक नाइन रुपीज़ की आई है, मीन्स अगर वहाँ से फोर्टी फाइव बुक्स लें, अब आप देखो फोर्टी फाइव कितनी ज़्यादा होंगी, हमें ज़्यादा रुपीज़ पे करने पड़ेंगे, मीन्स ज़्यादा ज़्यादा के लिए क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। तो यहाँ से जो आपका आंसर आया है नाइन, आप उसकी मल्टीप्लाई कर दोगे इस फोर्टी फाइव से। ठीक है, आप फोर्टी फाइव को नाइन से मल्टीप्लाई कर लें, नाइन फाइव से फोर्टी फाइव, फोर नाइन से थर्टी सिक्स एंड फोर फोर्टी, फोर ज़ीरो फाइव। ठीक है, ये कॉस्ट है हमेशा रुपी में आएगी, तो इसके हमें आगे कौन सा रुपी का रुपी का सिंबल जरूर लगाएँ। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन है इसमें हमारा आंसर आया फोर ज़ीरो फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the bus fare for twenty person from Delhi to Chandigarh is rupee nine thousand five hundred. Find the bus fare for nineteen persons. अब फिर इसमें वही करते हैं, हम जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उनको एनसर्कल कर लेंगे। The bus fare for twenty persons, तो मैंने इस पे यहाँ से सर्कल लगाया। ठीक है, twenty person from Delhi to Chandigarh is rupee nine five double zero, nine thousand five rupees. Find the bus fare for nineteen persons. ठीक है, अब आप यहाँ देखो ट्वेंटी पर्सन्स, नाइनटीन पर्सन्स, कौन सी चीज़ दो बार आई है आपके पास, पर्सन्स दो बार आई हैं। ठीक है, तो हमारी स्टेटमेंट जैसे यहाँ देखो, एक बार दोबारा क्लियर कर रही हूँ, बुक्स बुक्स दो बार आई थी ना, तो बुक्स को इक्वल से लेफ्ट में रखना था। ठीक है, तो यहाँ पर ऐसी क्या चीज़ है जो रिपीट हुई है, ट्वेंटी परसेंट एंड नाइनटीन परसेंट, तो हम ये इनसे स्टेटमेंट बनाएंगे। तो मीन्स हमारा क्या आएगा, नाइनटीन परसेंट है उनका बस फेयर कितना है उनका, रुपी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो हम लिखेंगे the bus fare for twenty persons, ठीक है, is equal to rupee nine five double zero. ठीक है, जो ट्वेंटी परसेंट है उनके लिए बस फेयर कितना है, नाइन फाइव डबल ज़ीरो। ठीक है, जो डबल जो रिपीट होता है उसको इक्वल से लेफ्ट में, मीन्स ये पर्सन चाहे तो हम ऐसे ये नाइन फाइव डबल ज़ीरो हम कह देंगे कि नाइन फाइव डबल ज़ीरो वो कितने, वो बस फेयर है वो कितने पर्सन्स का है, is equal to twenty person. लेकिन आप हमेशा याद रखें कि जो दो बार आया है वो इक्वल से लेफ्ट में रहेगा। ठीक है, bus fare for twenty person कितना है, nine five double zero. Twenty person के लिए इतना है। The bus fare for one person, एक पर्सन के लिए क्या होगा, आप देखें, आप अगर आपकी फैमिली में ट्वेंटी पर्सन है तो, तो आपको इतने पे करने पड़ रहे हैं, लेकिन ऐसा हो सकता है कि कभी आपको सिर्फ अकेले को ही कहीं जाना पड़े, तो ऑब्वियस सी बात है कि कम रुपीज़ खर्च होंगे, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, डिवाइड।
Nine five zero zero divided by twenty, ठीक है, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल। अब नाइन फिफ्टी को आप टू से डिवाइड करें, टू फोर ज़ार एट, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, टू फाइव ज़ार टेन, ठीक है। ये हमारा कैंसिल होके कितने पे हुआ, फोर सेवन फाइव। इसके आगे रुपी का सिंबल लगाना है, ठीक है। मीन्स एक पर्सन के लिए कितना खर्च आ रहा है, फोर हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपी। अब हमें बताना है the bus fare for nineteen persons, कि अब की बार एक पर्सन जाता है तो four hundred seventy five rupees लगते हैं, अगर नाइनटीन पर्सन्स जाएंगे तो कितने रुपीस हमारे खर्च होंगे। अब आप देखो, आप पहली वाली इस लाइन को मत देखें, सिर्फ यहाँ दूसरी और तीसरी लाइन को देखें। एक पर्सन के लिए फोर सेवेंटी, आप अकेले गए तो फोर सेवेंटी फाइव रुपीज़ पे करते हो, लेकिन इस बार क्या है, आपकी फैमिली ने सोचा कि क्यों ना हम इकट्ठे जाते हैं कहीं पे, ठीक है, तो वो नाइनटीन पर्सन्स जा रहे हैं, अब उनके लिए ज़्यादा रुपये ज़्यादा खर्च होंगे ना, तो ये जो आंसर आया यहाँ से four seventy five, four seventy five उसकी मल्टीप्लाई कर देंगे नाइनटीन से, ठीक है। तो हम फोर सेवेंटी फाइव को नाइनटीन से मल्टीप्लाई करते हैं, तो मैंने यहाँ ऊपर मल्टीप्लाई किया है, तो ये आता है हमारा four nine zero two five, nine zero two five, ठीक है। तो हमारे इतने रुपीज़ यहाँ पर खर्च होंगे। मल्टीप्लाई पहले ही अलग से कर लिया क्योंकि अगर वीडियो में करें बहुत टाइम स्पेंड होता है और वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ से इस वीडियो में इतना ही। यहाँ पर मैंने क्वेश्चन वन और टू आपको करवाया है। अगर आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आए हैं, आपको वीडियो पसंद आई है, तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को subscribe करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि उससे आपको सारी वीडियोस एक जगह ही मिल जाएंगी, ठीक है। तो अगर कोई, अ, कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much.